यार आजकल थियोरी में क्रियेटिवीद की तो हाधी हो गई है अब यार एक ऐसी स्टोरी मेरे दिमाग में आई है चलो मैं आपको बताता हूँ वैनम और लोगन सेम यूनिवर्स में है क्या बत करें एरिया 51 के डेजर से लेके प्रॉफिसर एक्स की पिसाचिक स्टोर्स तक सब कुछ हायड हो गया है इस थियोरी में चलो चोटा सा डिप डैव करते हैं और देखते हैं कि क्या कान कर दिया है इन लोगों को ने वैनम दा लास्ट डांस में मैं भी क्या बोला हो यार थियोरी कुछ ऐसा कह रही है वैनम दे लास्ट डांस का फाइनल फाइट वही एरिया में एरिया 51 डेजर्ट में होता है चहां लोगन ने प्रॉफिसर एक्स को चुपाया था मतलब यह थियोरी वाले कह रहे हैं मतलब कि मैं ही जो एसीड वाट जो कोड़ी आउट ओव धैर है लगती है क्योंकि भाई साब यूनिवर्स तो अलग है पर यार मेरे दिमाग में और एक सीधा कुछ बोला है कि डिफ्रंड भी हो सकता है में भी सायद डिफ्रंड हो सकता है भाई साब थियोरी की तो वार लगा दी है एक ही लाइन में पर सोचो जरा अगर मार्वेल और सोनी सच में ये सब कुछ कनेक करने में लगे तो सूचो एक तरफ वूलवरीन और अपने क्लेव के साथ और दूसरी तरफ वैनम टैंटा क्लेस उसको ग्रैब करने का ट्राई करें एम्याजी एक फाइट जिसमें लोगन वसिस वैनम और बीच में प पताते नहीं पर लोगन का क्या ओपीनियन है आप पर खेर ये स्टोरी तो अफ़ाई लगती है सोनी और मार्वेल के दिल में सच में कुछ और बड़ा प्लान है कॉमेट में चरूर बताना और हाँ अगर तुम्हारी भी कुछ क्रेजी थीवरी है तो पता है वो भी सेयर कर तो यार क्या पता मजा आ जाए तो खेर ये सब तो होती रहेगी चैनल को सब्स्राइक पर दो और मिलते हैं और एक नई वीडियो में